सवे भवन्तु सुखिनः। भाग आठ। ना लाया साथ कुछ बंदे, ना तेरे साथ जाएगा। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। मनुष्य की जन्म और मृत्यु के बीच तीन अवस्थाएँ होती हैं। प्रथम बचपन, किशोरावस्था, अध्यापन काल। द्वितीय युवावस्था, गृहस्थ में प्रवेश। तृतीय वृद्धावस्था। लड़कपन खेल में खोया, यानी कि बचपन तो खेलने कूदने अध्ययन में व्यतीत हो जाता है। जवानी नींद भर सोया, यानी कि जवानी का नशा ऐसा नशा होता है जिसके नशे में मनुष्य सोता ही रहता है, यानी कि धर्म अधर्म का विचार किए बिना कर्म करना ही नींद में सोना है। धर्म का बीज ना बोया, बुढ़ापा देखकर रोया। जो बुढ़ापा आने से पहले ही धर्म का बीज अपने जीवन में बो देता है, यानी कि जो भी कर्म करता है धर्म अधर्म का विचार करके करता है, निष्काम भाव से कर्म करता है, तो बुढ़ापा उसे इतना दुख नहीं देता जितना दुख एक सकाम भाव से कर्म करने वाले को होता है। जैसा कि कहा है, जिस मरने से जग डरे, मेरे मन में आनंद, यानी कि जो युवावस्था में ही जाग जाता है, अपने मन में धर्म का बीज बो लेता है, वह हंसते हुए इस नश्वर शरीर का त्याग करता है और जो निद्रा में ही जीवन व्यतीत करता है, धर्म का बीज मन में नहीं बाता, वह रोता हुआ आंखों में अश्रु लिए अतृप्त कामनाओं वासनाओं के साथ इस नश्वर शरीर को छोना नहीं चाहता है और अंततः उस अदृश्य शक्ति द्वारा जबरन उसे शरीर से पृथक कर दिया जाता है। तो जो आत्माएं जीवन मुक्त हैं, वे मरने से भयभीत नहीं होती और ऐसी महान आत्माओं के माध्यम से वह अदृश्य शक्ति हमें पूर्व में भी प्रेरित कर रही थी, वर्तमान में भी कर रही है और भविष्य में भी करती रहेगी। सर्वप्रथम तो लक्ष्य यही होता है कि हम कुछ करें, कुछ बने एवं घोर पुरुषार्थ के द्वारा इस लायक बने कि साई इतना दीजिए, जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु ना भूखा जाए, यानी कि हम इतनी सामर्थ्य अर्जित कर सके कि हम हमारे परिवारजन का पालन पोषण करने का आधार बन सके और बेसहारा, अपाहिज और निर्विकार, निष्पाप, निष्कामी, सत्कर्मी साधुजनों की मदद कर सके। लगातार नौ।